ओम ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरांधकारी भानु शशि भूमि सुतो बुधश्च गुरुश्च शुक्र शनि राहु केतव सर्वे ग्रहा शांतिकरा भवन्तु, सर्वे ग्रहा शांतिकरा भवन्तु, नवग्रहा शांतिकरा भवन्तु। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखंडमंडलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। नमस्कार, स्वागत है आपका आचार्य वाणी में। मैं आचार्य डॉक्टर विक्रमादित्य आपके साथ हूं और आज का विषय हमारा है कि वृषभ राशि वालों के लिए बृहस्पति का जो स्थिति परिवर्तन का योग बन रहा है वो कैसा रहेगा आपके लिए। देखिए, बृहस्पति महाराज सबसे शुभ ग्रह माने जाते हैं, देवगुरु बृहस्पति कहे जाते हैं और हमारे आज के विज्ञान के अनुसार भी हमारी इस पृथ्वी के सबसे ज़्यादा कोई हितैषी ग्रह माने जाते हैं तो जुपिटर ही माने जाते हैं। कारण वो देते हैं कि बृहस्पति सबसे बड़े ग्रह हैं, उसका गुरुत्वाकर्षण जो है सबसे ज़्यादा अधिक है, तो पृथ्वी के आधे आने वाले खतरों को वो अपने ऊपर ले लेते हैं। तो इसलिए बृहस्पति, यदि बृहस्पति का गुरुत्व वो ना होता तो पृथ्वी के लिए बहुत भारी समय होता। तो ऐसे में इसी कारण ज्योतिष ने उसको वास्तविक तौर पर बहुत वृहद रूप से समझने का प्रयास किया और इसी ज्योतिष के दृष्टिकोण से बृहस्पति को हमारे सबसे शुभ ग्रह के रूप में उपस्थित किया। और वृषभ राशि वालों के लिए तो बृहस्पति महाराज की स्थिति बहुत ही अजीबोगरीब विचित्र रहती है, क्योंकि बृहस्पति महाराज आपकी राशि के अनुसार से यदि हम बात करें तो एक तो लाभ के मालिक हैं, आपकी इनकम के मालिक हैं, आपकी राशि के अनुसार से 11वें भाव के मालिक हैं और साथ साथ अष्टम भाव के भी मालिक हैं। और इस वक्त बृहस्पति महाराज जो है वो आपके लग्न में ही चल रहे हैं, आपकी राशि में स्वयं विद्यमान है, राशि के अंदर विराजमान चल रहे हैं पिछले करीब करीब इस 2024 के मध्यकाल से। तो अब बृहस्पति महाराज वक्र स्थिति में रहेंगे 9 अक्टूबर से 4 फरवरी तक जो ये वक्र स्थिति है ये विशेष तौर पर आपके लिए दोहरा समय रहेगा। बृहस्पति बड़े सात्विक ग्रह माने जाते हैं और सात्विकता के अनुसार से क्या होता है ना, जो कोई एक अच्छा व्यक्ति होता है तो उसको सब अच्छा दिखाई देता है और कोई व्यक्ति नेगेटिव होता है तो सब कुछ उसको नेगेटिव ही दिखाई देता है। बृहस्पति शुभ ग्रह, और ऐसे में क्या होगा, बृहस्पति पूर्ण ताकत, जब कोई ग्रह वक्री होता है और विशेषतौर पर बृहस्पति की हम बात करें तो बहुत ताकत में आ जाते हैं और अपने शुभत्व को बृहस्पति का जो प्रभाव है वो और ज़्यादा बढ़ा देता है। तो ऐसे में बृहस्पति जब लग्न में है तो व्यक्ति को खास तौर पर समस्या एक आती है कि ये दिग्भ्रमित कर देता है व्यक्ति को, चीज़ों को सही रूप से समझने के लिए। यानी सामने वाला व्यक्ति अगर नेगेटिव भी होगा तो ये व्यक्ति जो है वृषभ राशि वाला जो व्यक्ति है वो ऐसे में जो इस प्रकार प्रभाव उत्पन्न हो रहा है वो ऐसा है कि शायद व्यक्तियों को सही रूप से पहचान ना सके, तो ऐसे लोगों के साथ धोखा होने के योग बन सकते हैं। खासतौर पर ध्यान रखने की ये बहुत ज़रूरत है विशेष तौर पर।
आप अपनी ईमानदारी और सही रूप से समझने के लिए मैं कहूँगा, कई बार ऐसा कहा जाता है कि हम अपनी सीधेपन से लोग हमारे को नुकसान दे गए या हमको बुद्धू बना गए, तो मैं ऐसा वर्ड तो नहीं यूज़ करूंगा। मैं कहूंगा हम अपनी सज्जनता के कारण, बृहस्पति सज्जन है, धार्मिक हैं, धर्म का प्रभाव उत्पन्न करते हैं, सात्विकता का प्रभाव उत्पन्न करते हैं, तो ऐसे में नेगेटिविटी से व्यक्ति जो होता है उसको दिमाग में आती नहीं और छलने से सामने वाला छूटने वाला है नहीं। देखिए वृषभ राशि वाले जो हैं शुक्र राशि के उनके मालिक होते हैं, तो ऐसे में ध्यान रखना पड़ेगा खास तौर पर आपको। ऐसे में जो अच्छी बात बोलेगा आपके लिए वो आपको चुभेगी। कोई व्यक्ति आपको समझाने का प्रयास करेगा तो देखिएगा ये 2-4 महीनों में स्थिति रहेगी, आप ध्यान रखते हुए कार्य करें। 9 अक्टूबर से लेकर 4 फरवरी के बीच में कोई आपको ज्ञान देने का प्रयास करेगा तो आपको अच्छा बिल्कुल नहीं लगेगा और आप उससे ही लड़ बैठेंगे, क्योंकि आपको ये लगेगा जो मैं सोच रहा हूं वही कार्य करने का प्रयास करें। तो ऐसे में बड़ी सावधानी के साथ, जैसा हमने कहा कि बृहस्पति जब वक्री होते हैं तो और ज़्यादा ताकतवर हो जाते हैं। अब वक्री का मतलब उल्टा बिल्कुल नहीं है। कई लोग विशेष तौर पर मिस इंटरप्रिटेशन करके, हम अपने कई वीडियोस में इस बात को आपके समक्ष रखने का प्रयास करते हैं कि वक्री का मतलब कतई उल्टा नहीं है। कई बार लोग ऐसा प्रभाव उत्पन्न कर देते हैं। कई बार हमने बहुत सारे तथाकथित तौर पर बहुत लोगों को सुना कि बृहस्पति की दृष्टि बदल जाएगी, यानी अगर वो देख रहे हैं लग्न में बैठे हुए हैं तो 12वें भाव का फल करने लगे। अरे जहाँ बैठा है कोई वहीं प्रभाव करेगा, उससे पीछे कैसे जा सकता है, पता नहीं कौन कौन से नए नए कॉन्सेप्ट को हम समझने का प्रयास ऐसा ना करें। बृहस्पति जहाँ है वहीं रहेगा। और बृहस्पति की दृष्टि यदि उल्टा ग्रहण नहीं हो रहा है साहब, समझें बृहस्पति क्या है, ये इस प्रकार से समझें कि जो सौरमंडल में ग्रह अपनी अपनी ऑर्बिट में चलते हैं, ग्रह अपने ऑर्बिट में चल रहे हैं, इस प्रकार से हर एक ग्रह की एक अलग अलग ऑर्बिट्स हैं। अब बृहस्पति की जो एक ऑर्बिट अलग है, उसमें जो हमारी ऑर्बिट जिसमें चल रहे हैं उसमें जब हम एक ही तरफ चलते हुए दिखाई देंगे तो बृहस्पति लंबे वाले में चल रहा है और ग्रह दूसरे छोटे में चल रहा है, तो उस कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो छोटी ऑर्बिट पे चलेगा वो आगे स्पीड निकल जाएगा। तो ऐसे में बृहस्पति अपनी स्पीड चलते हुए उस क्षेत्र में जो विशेषतौर पर वृषभ राशि का क्षेत्र होगा उसमें लगेगा बृहस्पति की जो स्पीड है वो अजीब सी हो गई है। वो हम कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उसको बोल देते हैं कि नेगेटिव जो घटना शुरू हो गया है, वहाँ कैलकुलेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से कहा जाता है कि बृहस्पति नेगेटिव अंश घटा रहा है। अंश घटा नहीं रहा है भाई, तो वो अपनी और ताकत से उस प्रभाव को उत्पन्न कर रहा है। तो ये समझने बृहस्पति महाराज जिस प्रकार का आपके लिए योग बना रहे हैं, तो ऐसे में बृहस्पति की जो प्रभाव है उसको सही रूप से हमें समझने के लिए आवश्यकता रहेगी। चीज़ों को आपको चीज़ों को दूरदर्शिता को जगाना पड़ेगा खासतौर पर, और बृहस्पति की ताकत को बैलेंस करने के लिए खासतौर पर आपको केवल आप ही आप सब कुछ है। बृहस्पति क्योंकि प्रभाव उत्पन्न करता है कि जब लग्न में बृहस्पति आ गया, राशि में बृहस्पति आ गया तो आच्छादित हो जाता है, और ऐसे में बृहस्पति ये क्या होता है, थोड़ा अभिमान बढ़ जाता है, घमंड बढ़ जाता है। ये प्रभाव आपके अंदर दिखेगा इन दिनों, कुछ खास तौर पर अत्यधिक घमंड बढ़ा देगा। आपने आपको खाली जैसे वो मैं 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 करने वाली बात हो जाती है ना कि मैं ही सब कुछ कर रहा हूँ, मैं ही सब कुछ कर रहा हूँ, थोड़ा सा अपने आप को छोटा बनाना पड़ेगा।
थोड़ा सा अपने आप को छोटा बनाना पड़ेगा, तब जाकर इस समय को आप अच्छे से समझ पाएंगे। ये ऐसे एक बात और समझें कि बृहस्पति वक्री स्थिति में क्या करेंगे। कई बार क्या होता है, हम कई कई कार्य करके चुके होते हैं और काम पूर्ण कर लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें पूर्ण कर लेते हैं, उसके बाद हमें लगता है कि ये कमी रह गई है, उसको हम ऐसा दोबारा कर लेते, सोच समझ के जब गाड़ी निकल जाती है तब हमको विचार आता है अगर हम इसको ऐसे कर लेते तो इसमें और ज़्यादा चीज़ों को हम अच्छी तरह से कर सकते थे, यानी ऐसे नहीं वैसे कर लेते। यही प्रभाव उत्पन्न करने का समय है कि बृहस्पति उस समय को, उस कार्यों को, कई सारी चीज़ों को दोबारा आपके सामने अपॉर्चुनिटीज़ लाने के योग बना सकता है बृहस्पति की। लेकिन ध्यान रखना पड़ेगा, खास तौर पर बड़ों का सम्मान विशेष तौर पर करने का प्रयास करें, दूसरों के सुझावों को, दूसरों की बातों को तवज्जो देने का प्रयास करें, इस बात का ध्यान रखते हुए कार्य करें। हो सके तो बृहस्पति के निमित्त कुछ खास उपाय अवश्य करने का आपको प्रयास करना चाहिए। ऐसे में थोड़ा शांत भाव से चीज़ों को एक्सपीरियंस करते हुए थोड़ा सा शालीनता के साथ चीज़ों को समझने का हमको प्रयास करना चाहिए। ध्यान रखिएगा, विशेष तौर पर ऐसे में शनि के साथ झगड़ा मत कीजिएगा। शनि महाराज इन दिनों विशेष तौर पर आपकी राशि के दृष्टिकोण से जहां चल रहे हैं, अभी तो वक्री हैं, 15 नवंबर से मार्गी हो जाएंगे, ये चीज़ें आपके बेहतर करने का प्रयास करेंगे, लेकिन थोड़ा हट धर्मिता बढ़ती दिखाई दे रही है, थोड़ा उसको शांत करने की ज़रूरत है। तो बृहस्पति के सात्विक उपाय कुछ करने का प्रयास कीजिए। या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः, इस मंत्र का जप करें। दोबारा नोट कर ले मंत्र, या देवी सर्वभूतेषु बुद्धि रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः, इस मंत्र का नित्य प्रति जप करें। हो सके तो भगवान शंकर के मंदिर में जाकर थोड़ा केसर वाला दूध लेकर, केसर दूध में केसर डालकर उनको थोड़ा अर्पित करने का प्रयास करें। केसर का नित्य प्रति एक बाल का सेवन कर लें। इन 4 महीने लगातार यदि केसर का आप सेवन करें, हल्दी का माथे पर टीका लगाते रहें, तो देखिएगा ये बृहस्पति का शुभ प्रभाव आपके लिए बहुत सुंदर हो सकता है, लाभ के योग बना सकता है। ये हमने एक नज़रिया आपके समक्ष रखने का प्रयास किया। वैसे आपकी जन्मपत्री में क्या कुछ चल रहा है, ग्रहों का प्रभाव, वो भी अच्छे समझने की ज़रूरत है। ये बृहस्पति का जो प्रभाव है बहुत शुभ है आपके लिए, बहुत शुभ है, और आपके लिए जीवन में एक बार पुनः बहुत सारे रास्तों को खोलने का रास्ता बनाता दिखाई दे रहा है। तो इसको सही से चलाने की ज़रूरत है। बहुत बढ़िया शक्ति में रहेंगे बृहस्पति, यदि आप चीज़ों को सही समझ लिए तो आपके लिए बहुत वारे न्यारे करने के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। देखिए, ग्रहों का परिवर्तन समय समय पर होता रहता है। इन सब परिवर्तनों का प्रभाव तो प्रत्यक्ष रूप से जब हम आपके समक्ष उपस्थित करते ही रहते हैं, लेकिन ये जो गोचर का परिवर्तन है इसको विशेष तौर पर आपके मूल जन्मपत्री के साथ विचार करना बहुत ज़रूरी है। आमतौर पर यदि हम केवल गोचर के ही दृष्टिकोण से, 12 राशियों के दृष्टिकोण से ही बात करते रहेंगे तो एक बात समझें कि वो तो केवल ऊपर ऊपर से भाव पता चलेगा कि क्या किस प्रकार के रास्ते बनने हैं, लेकिन अब ये समझना पड़ेगा, इसकी स्थिति इस प्रकार से समझें कि दुनिया में हर प्रवृत्ति के लोग हैं, हर प्रकार के लोग हैं, जो कई बहुत ऊंचे स्थानों पर बैठे हैं, कई साधारण स्थानों पर बैठे हैं, कई बिल्कुल निकृष्ट स्थानों पर बैठे हैं, कई हर व्यक्ति अपनी अपनी जैसे सीढ़ियों के अलग अलग पायदान पर उपस्थित है।
हर जितने करोड़ों अरबों लोग हैं उनके सबके अलग अलग पायदान हैं और उन सब पायदानों पर उनका प्रभाव गोचर पे अलग अलग प्रकार का होगा। ये ऐसा नहीं कह सकते कि ज्योतिष के दृष्टिकोण से ये जो गोचर का प्रभाव है हर व्यक्ति पर एक जैसा ही होने पड़े। आपकी जन्मपत्री में किस प्रकार के राजयोग बने हुए हैं, किस प्रकार के दरिद्र योग बने हुए हैं, किस प्रकार की दशाएं चल रही हैं, मूल जन्मपत्री के अंदर ग्रहों की अवस्था किस प्रकार की है। आप समझें कि गोचर में बृहस्पति महाराज या कोई भी ग्रह उच्च के हो गए और वह मूल कुंडली के अंदर उनमें ताकत ही नहीं है, तो वो क्या प्रभाव दिखाएगा ग्रह, वो तो फिर साधारण होकर निकल जाएगा। बहुत सारे लोग अपने अपने समय समय पर प्रश्न उठते रहते हैं कि दुनिया में जब जिस प्रकार का ग्रह योग बन रहा है अच्छा बन रहा है, राशि के दृष्टिकोण से अच्छा बन रहा है, लेकिन मेरी ज़िंदगी में कुछ नहीं हो रहा है। कारण क्या है? क्योंकि मूल जन्मपत्री में कितनी ताकत है, मूल व्यक्ति के अंदर कितनी ताकत है, किस प्रकार का कौन सा व्यक्ति किस लेवल पर बैठा हुआ है, क्या क्या उसके दुष्प्रभाव है, कौन कौन से कर्म किस प्रकार के उसने किए हुए हैं, उसका लेखा जोखा किस प्रकार का बना हुआ है, तो ये सब मूल जन्मपत्री के द्वारा ही समझा जा सकता है उसके जीवन में क्या कुछ चलना है, कैसे चलना है। अब हवाएं तो ऐसा समझ सकते हैं कि गोचर के दृष्टिकोण से ऐसा माने कि एक वर्षा ऋतु की हवा चल रही है। अब वर्षा ऋतु के अंदर बड़ी सुहानी हवा चलती है कई बार, और वो यदि कोई व्यक्ति को बुखार है तो उसका बुखार बढ़ा देगी, यदि किसी को जोड़ों का दर्द है तो उसके जोड़ों को दर्द को बढ़ा देगी, लेकिन कोई व्यक्ति स्वस्थ है तो पूरी तरह से उसका आनंद ले सकता है। कई व्यक्ति यदि मानसिक तौर पर दुखी है तब भी उसको कुछ ना कुछ रास्ता मिलता दिखाई देगा, लेकिन कहीं कोई मन से कहीं कुंठित है, फंसा हुआ है, तो वो हवाएं भी उसके मनोमस्तिष्क को शांत नहीं कर सकती। तो यही प्रभाव ऐसे इसी प्रकार से समझें कि जन्मपत्री को मूल रूप से देखना, विचार करना और उस सब के हिसाब से गोचर का प्रभाव तो हम समय समय पर आपके समक्ष उपस्थित करते ही रहते हैं। तो इसको बहुत वृहद रूप से, बहुत सूक्ष्म दृष्टिकोण से ज्योतिष को एनालाइज करने की आवश्यकता होती है और उसके लिए ही हम अच्छे से हर चीज़ को देखने का प्रयास करते हैं, समझाते हैं और उसके प्रभाव को यदि हम समझें तो बहुत बिल्कुल बढ़िया प्रत्यक्ष रूप से एक नहीं हज़ारों लोगों के साथ संबंध हुआ और बहुत सारे लोगों की जन्मपत्रियाँ देखने को मिलती ही, देखते ही रहते हैं। और जब देखने को मिलता है कई बार हज़ारों लोगों की कुंडलियों में इस प्रकार के योग लिख के दिया, समझाया कि भाई ये इस प्रकार का होने का योग है, ऐसा होगा, बिल्कुल मूल जन्मपत्री में जिस प्रकार से ऐसी दशाओं का योग है, इस वर्ष इस दिन ऐसा कुछ होने के योग बने और सत्य माने। बहुत सारे लोग आते हैं मिलकर कि महाराज ये हो गया, ऐसा हो रहा है, ये स्थिति थी। तो आप समझे कि ज्योतिष बिल्कुल प्रत्यक्ष विज्ञान है, लोग समझने का हमको प्रयास करना चाहिए। उसके जो उपाय है, सबसे बड़ी बात उपाय है। जिस किसी भी चीज़ के अंदर आप किसी डॉक्टर के पास गए, उन्होंने आपको एनालाइज करके बता दिया कि आपकी चीज़ों को समझकर, नब्ज़ को देखकर, आपके ब्लड टेस्ट को देखकर कि भाई ये समस्या है, अब उसका निदान क्या है। तो अगर निदान कोई कह दे कि भैया इसको कोई निदान ही नहीं है, ये तो ऐसा ही चलेगा, ऐसे ही होना है, तो फिर उस विज्ञान का फ़ायदा क्या है। ज्योतिष यस के अंदर हर चीज़ का निदान है। सकल पदार्थ हैं जगमाही, कर्महीन पुरुष पावत नाही। ये बात सिद्धांत हमको समझना चाहिए।
कि हर चीज़ का कोई ना कोई जो कष्ट जीवन में आया है उसका निदान भी किसी ना किसी प्रकार से कहीं ना कहीं उपस्थित है। बस वो हमारी किस्मत में होना चाहिए, सही रूप से होना चाहिए, सही समय पर हम सही जगह पहुंच जाएं, सही रास्ता अपना लें तो बिल्कुल वारे न्यारे होने के योग बन जाते हैं, किस्मत जाग जाती है, कष्ट दूर हो जाते हैं। और यदि दुर्भाग्य जीवन में है तो बिल्कुल पड़ोस में बैठा हुआ वो उपाय भी जीवन में व्यक्ति भटकता रहता है और पड़ोस में भी वो रास्ता बिल्कुल सही नहीं प्राप्त हो पाता। अज्ञानता की स्थिति इस प्रकार से हो जाती है। ये सारा समय का खेल है, ये सारा जीवन में भाग्य का खेल है। जो कहा गया ना, भाग्यम फलति सर्वत्र न च विद्या न च पौरुषम, कहीं गलत नहीं है। इसलिए भाग्य को जगाने का प्रयास करें और भाग्य जगाने का तरीका जो है सबसे श्रेष्ठ है परमात्मा की कृपा। धार्मिकता अपने अंदर उदय रखें, परमात्मा का विश्वास की तरफ अपना विश्वास को दृढ़ रखें। देखिए, एक गरीब को कोई हेल्प करा हुआ, एक श्वान को भी रोटी दी हुई, किसी प्रकार भी कोई भी पुण्य आपने किया है वो कहीं ना कहीं काम आता है, अनअकाउंटेबल नहीं जाता। बहुत सारे लोग कहते रहते हैं कि भाई जीवन में सब कुछ अच्छा ही किया, अच्छा ही किया, सब कुछ मैंने इसको हेल्प करी, इसको हेल्प करी, इसको हेल्प करी, वो उसके बाद भी अब पता नहीं ना तुम्हारा घड़ा कब भरने वाला है भाई। हो सकता है गड्ढा इतना बड़ा हो कि पूर्व जन्म में या किसी जन्म में कोई ऐसे अज्ञात दुष्कर्म हो गए हो जिसके कारण से जो पुण्य आप कर रहे हैं वो छौंकी लगते चले जा रहे हैं। अब किसी व्यक्ति के पास 2 करोड़ का लोन है, अब वो कमा रहा है 100-100 रुपया, तो 100-100 रुपये कमा कमा के उस लोन को उतारने का प्रयास करेगा तो वो छौंक लग के उड़ ही जाएगा, पता भी नहीं चलेगा। उसका ब्याज, चक्रवर्ती ब्याज ही इतना होगा कि जो रोज़ की कमाई हो रही है वो निकल नहीं पा रहा है। तो ये स्थिति हमको समझनी है और ये मूल जन्मपत्री समझा सकती है कि क्या स्थिति है, किस प्रकार का है, कहाँ कौन सी गलती हुई और किस प्रकार से उसको ठीक करने के लिए कितना किलो वजन दूसरे पलड़े में डालना है कि दूसरा पलड़े में जो भार है, दुष्कर्म का भाग है, कष्ट का भार है, वो कैसे कट जाए। और इसलिए आपको ज्योतिष को समझना चाहिए। ज्योतिष के प्रत्यक्ष रूप से यहाँ हम जो भी आपके गोचर के प्रभाव को, बृहस्पति के प्रभाव को हमने आपके उपस्थित रखा आपकी राशि के अनुसार से, वो बिल्कुल वैदिक दृष्टिकोण से, प्रमाणिक दृष्टिकोण से बिल्कुल सत्य है। बस वही एग्जाम्पल आप समझ लें कि आप किस लेवल पर है, उसका प्रभाव आपके ऊपर किस प्रकार का हो रहा है, वो पूरी जन्मपत्री को निष्कर्ष रूप से यदि हम देखें समझें तो आप उसके लिए आश्रम से जुड़ सकते हैं। बहुत सारे आश्रम में बहुत सारी गतिविधियां चली रही हैं, बहुत सारे शोध चलते ही रहते हैं समय समय पर, चाहे वो यज्ञ विज्ञान है, चाहे वो मंत्र विज्ञान है, और बहुत सारी पुस्तकें आश्रम के द्वारा इन समस्त हमारे शोधों पर प्रकाशित की गई हैं और नित्य प्रति बहुत सारे उत्सव कार्यक्रमों में चलते रहते हैं। इस दौरान भी जैसे बृहस्पति का ये वक्र स्थिति चल रही है, आश्रम में लगातार बहुत सारे कार्यक्रम रहेंगे, यज्ञ भी रहते हैं। हर रविवार को सुबह 8 से 10 बजे तक यज्ञ रहता है, मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ रहता है, नित्य प्रति रुद्राभिषेक रहता है और उन सब के शुभ कार्यों में, पुण्य कार्यों में आप भी जुड़ सकते हैं। नंबर्स आपके सामने स्क्रीन पर है।
और आपका सबका स्वागत है दिल्ली में विवेकानंद योग आश्रम में। आप आइए, हमारे बहुत सारे कार्यक्रमों में जुड़ सकते हैं आश्रम के साथ। आश्रम लगातार आपके बहुत सारी आश्रम की जो धार्मिक गतिविधियां हैं वो लगातार पिछले करीब करीब 50-60 सालों से चली रही है और हज़ारों लोग आश्रम के साथ जुड़े हैं। आप भी आएंगे रविवार वाले यज्ञ में तो स्वयं देखिएगा, माँ भगवती का सानिध्य प्राप्त कर कर आप अपनी किस्मत को जगा सकते हैं, कष्टों को दूर कर सकते हैं। माँ भगवती दुर्गा का श्री विग्रह अत्यंत चमत्कारी श्री विग्रह वहाँ उपस्थित है और भगवती कृपा से बहुत सारे मनोकामना सिद्धि के योग अवश्य बनेंगे।